मैं शपथ लेता हूँ, विद्यार्थी मेरा धर्म है, मानवता की सेवा करना मेरा परम लक्ष्य है। राष्ट्र की उन्नति में मैं सदैव तत्पर रहूँगा। कर, अपने कर्तव्य मार्ग पर आगे बढ़ते हुए एक स्वच्छ, एक सुंदर तथा भ्रष्टाचार मुक्त राष्ट्र का निर्माण करूँगा। जय हिंद।
हम्म तो हम लोग एक एक महत्वपूर्ण कालखंड को पूरा कर चुके हैं। प्राचीन इतिहास में बहुत कुछ हम लोगों ने सीखा, जो है मुख्य पाषाण काल से लेकर के और मौर्य वंश तक का पूरा हमने जो है यात्रा यहाँ पर पूरी की है। तो ये दूसरे कालखंड में हमने इसके पहले जो प्रश्नोत्तर कराए थे, उसके बाद में हम लोग आज रिवीजन थोड़ा सा करेंगे, जो है फ्लैशबैक डालेंगे अपने जो हमने पढ़ा है महाजनपद काल से लेकर के और मौर्य वंश तक, यहाँ तक हम लोग फ्लैश बैक फ्लैश बैक करेंगे, मतलब थोड़ा सा उस पर और रिवीजन टाइप का करेंगे और उसके बाद में कुछ हमारे पास प्रश्नोत्तर हैं, ठीक है, उनको हम हल करेंगे। तो देखो यहाँ पर हम लोगों ने पढ़ा था महाजनपद, महाजनपद काल जो कि 600 ईसा पूर्व के आसपास जो है जब धार्मिक आंदोलन होते हैं, बौद्ध धर्म जैन धर्म अस्तित्व में आते हैं, उसी दौरान जो है महाजनपद कालों का समय आता है 600 ईसा पूर्व के आसपास में, ठीक है। तो इस समय क्यों आते हैं? क्योंकि इस समय लोहे की खोज हो, हो चुकी होती है और जो आर्य थे वो पूरब की तरफ खिसकते हुए आ गए थे और पूरब की तरफ जो है संसाधनों की भरमार थी, तो इसीलिए यहाँ पर छः सोलह प्रकार के क्या उभर कर आते हैं, महाजनपद, सोलह महाजनपद उभर कर आते हैं। और इसकी जानकारी हमको कहाँ से मिलती है? अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र। जो बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय और जो जैन ग्रंथ है भगवती सूत्र, इन दोनों ग्रंथों से हमको सोलह महाजनपदों की जानकारी होती है। देखो प्रश्न आते हैं किसी भी प्रकार की जो बहुविकल्पीय परीक्षाएं होती हैं उनमें पूछ लेता है कि जो है सोलह महाजनपदों के बारे में जानकारी हमको कहाँ से मिलती है, तो आपको ध्यान रखना है अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र से। और दस जो है गणराज्य भी अस्तित्व में आते हैं। हमने बताया था लिच्छवी जो है दुनिया का सबसे पहला जो है गणराज्य था। गणराज्य का मतलब वहाँ पर संघ के द्वारा शासन स्थापित होता है, ठीक है। जैसे भारत एक लोकतांत्रिक गणराज्य है, यहाँ पर संघ के माध्यम से शासन होता है, ना कि कोई एक राजा होता है। तो इस तरीके से लिच्छवी दुनिया का सबसे पहला गणराज्य था और ऐसे करीब जो है दस गणराज्य थे। कितने थे? दस गणराज्य। तो ये नंबर याद रखना है, सोलह महाजनपद थे, दस गणराज्य थे। अब इस सोलह महाजनपदों में चार महाजनपद काफ़ी शक्तिशाली थे। कौन कौन से थे? मगध था, वत्स था, अवंती था और और जो है कौशल था। ये चार जो है शक्तिशाली जो है उस समय सोलह महाजनपद के समय चार शक्तिशाली महाजनपद थे। फिर से दोहराओ मेरे साथ, मगध, वत्स, कौशल और अवंती। अवंती की दो राजधानियां थीं, कौन कौन सी? उज्जैनी और माहिष्मती। ठीक है, तो ये दो राजधानियां थीं इसकी। तो राजधानी वगैरह हम यहाँ पूरा सब नहीं रिवाइज कराएंगे, नहीं तो पूरी क्लास जो है बहुत लंबी हो जाएगी। तो आप लोग देख लेना एक बार, ठीक है। और हालांकि प्रश्न उत्तर में पूरा लगभग रिवाइज हो जाएगा। और जो दस गणराज्य थे उसमें क्या थे? सबसे विश्व का सबसे पहला गणराज्य कौन सा था? लिच्छवी। इसकी राजधानी क्या थी? वैशाली। ठीक है। और दक्षिण, एक प्रश्न और आता है, दक्षिण भारत का एकमात्र जो है महाजनपद, प्रश्न आता है, दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद कौन था? अस्मक। कौन था? अस्मक। और उसकी राजधानी क्या थी? पोटली या पोटली या फिर पाटन। ठीक है। और वो गोदावरी नदी के तट पर है। तो प्रश्न पूछेगा कि गोदावरी नदी के तट पर कौन सा जो है महाजनपद स्थित था? अस्मक। और जो कि दक्षिण भारत की एकमात्र महाजनपद दक्षिण भारत का था। इसके अलावा जो है पंद्रह महाजनपद उत्तरी भारत में थे, जहां हम आज रह रहे हैं, ये सब उत्तरी भारत का हिस्सा है। ठीक है। तो इस तरीके से ये महाजनपद काल के बारे में हमने यहाँ पर अध्ययन किया। उसके बाद में धीरे धीरे जो चार महाजनपद थे, उन महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली कौन बनता है? मगध। मगध बनता है। इसने कौशल को भी जो है बिंबिसार ने जो है वैवाहिक संबंध बना करके काशी दान में ले लिया था, दहेज में ले लिया था। इस तरीके से जो है बहुत सारी चीज़ें हम लोग देखें तो धीरे धीरे करके मगध का उत्कर्ष होता है। मगध में जो पहला ऐतिहासिक जो है राजवंश रहता है, ऐतिहासिक इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसके बारे में लिखित साक्ष्य ज़्यादा नहीं मिलते हैं, इतिहास में ही ऐसे जानकारी मिलती है। तो हमारा वास्तव में शुरुआत हर्यंक वंश से होता है। आपके प्रश्न हर्यंक वंश से आते हैं, बृहद्रथ वंश से नहीं आते हैं। लेकिन बृहद्रथ वंश जो है ये ऐतिहासिक राजवंश था मगध का, जिसका स्थापना बृहद्रथ ने की थी। और एक राजा था इसका जरासंध, इसका पुत्र जो है जरासंध था। इसकी कहानी भी मैंने बताई थी किस तरीके से ये उत्पन्न होता है, ठीक है, जो कि महाभारत में भी हमें ये दिखाई देता है। कृष्ण जी ने जो है जरासंध को जो है भीम के साथ मल्ल युद्ध करा करके इसको मरवाया था। तो ये कहानी हमको इसीलिए ऐतिहासिक है। इसके बाद में दूसरा वंश आता है हमारा हर्यंक वंश। यहाँ से इतिहास शुरू होता है। जो वास्तविक इतिहास है मगध का वो कहाँ शुरू होता है? हर्यंक वंश से, जिसको जिसमें इसका जो मतलब पहला जो संस्थापक था हर्यंक वंश का कौन था? भट्टीय था। कौन सा? भट्टीय था। लेकिन वास्तविक संस्थापक कौन था? बिंबिसार था। बिंबिसार वास्तविक संस्थापक था। और इसने जो है वैवाहिक संबंध बना करके अपने साम्राज्य का क्या किया था? विस्तार किया था। इसी के समय एक राजवैद्य था जिसका नाम था जीवक। क्या नाम था? जीवक। ठीक है। अवंती के शासक के पास जीवक को भेजता है। चंड प्रद्योत नाम था अवंती का शासक, ठीक है। चंड प्रद्योत जो कि पीलिया रोग से ग्रसित था, उसके पास भेजता है जीवक को। तो प्रश्न आएगा, जीवक किसके दरबार में था? बिंबिसार के दरबार में था। इसलिए मैंने यहाँ जिक्र जिक्र किया जीवक का। और उसके, उसका पुत्र जो है कौन था? अजातशत्रु था। और हर्यंक वंश को पितृहंता वंश भी कहा जाता है। पितृहंता वंश किसको कहा जाता है? हर्यंक वंश को, क्योंकि इसमें बारी बारी से लगातार देखते होंगे आप, पिता ने पुत-, पिता की मृत्यु पुत्र के कारण हुई, पुत्र ने पितृ, पिता की हत्या करके और गद्दी जो है स्थाप-, स्थापित की। तो अजातशत्रु भारत का ऐसा पहला ऐतिहासिक राजा था जो पिता की हत्या करके गद्दी, गद्दी पर आता है, आसीन होता है। तो पहला पितृहंता राजा कौन था? अजातशत्रु था। ठीक है, तो अजातशत्रु के समय सबसे महत्वपूर्ण जो घटना हुई थी वो क्या हुई थी? पहली यहाँ पर बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। अर्थात जो है बिंबिसार और अजातशत्रु के समय महात्मा बुद्ध थे। महात्मा बुद्ध के मरने के साल, उसी साल अजातशत्रु क्या करता है, जो है एक बौद्ध संगीत का आयोजन करता है। ठीक है, तो यहाँ पर उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में हम चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन अजातशत्रु पहला जो है बौद्ध संगीत आयोजित करने वाला शासक था। तो प्रश्न यहाँ पे बनता है कि बौद्ध जो महात्मा बुद्ध जी थे वो कौन से हर्यंक वंश के शासकों के समकालीन थे? तो बिंबिसार के समय थे और अजातशत्रु के समय थे। ठीक है, और फिर अजातशत्रु को मारकर उसका बेटा उदयन राजा बनता है, और उदयन ने जो है आ, किस नगर की स्थापना की? पाटलिपुत्र की। उदयन का इसीलिए इतिहास में नाम आता है। यहाँ से प्रश्न भी बनता है कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? उदयन ने, जो कि गंगा और सोन नदियों के संगम पर स्थित है। ठीक है, तो इस तरीके से ये, और जो बिंबिसार था इसने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? गिरिव्रज को बनाई थी। कहाँ बनाई थी? गिरिव्रज को। और वही बाद में राजगृह, राजाओं का गृह हो गया। ठीक है, और जो है इस तरीके से यहाँ पर राजधानी उदयन जो है पाटलिपुत्र ले जाता है, पाटलिपुत्र को बना करके। ठीक, तो ये हर्यंक वंश का इतिहास हो गया। इसके बाद में हर्यंक वंश के बाद कौन सा वंश आता है? नागवंश या शिशुनाग वंश। नागवंश या शिशुनाग वंश, इसकी स्थापना कौन करता है? शिशुनाग। ठीक है, एक जो है शिशुनाग नामक एक सामंत था, या इस तरीके से कह सकते हो राज्यपाल था उसका, तो वो नागवंश के अंतिम शासक को मार करके और शिशुनाग वंश की स्थापना करता है। कौन? शिशुनाग। ठीक है, और इसका बेटा कालाशोक, इसका बेटा कालाशोक जो काकवर्ण के नाम से भी जाना गया है, बहुत ज़्यादा काला था इसलिए काकवर्ण के नाम से भी जाना गया है। शिशुनाग वंश के समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना जो हुई थी वो क्या थी? इसने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? वैशाली को बनाई थी। शिशुनाग ने अपनी राजधानी पाट Magadha की राजधानी कहाँ स्थापित की थी? वैशाली में। तो ये प्रश्न भी बनता है कभी कभी। तो अभी हमने देखा राज गिरिव्रज में राजधानी थी, फिर उसी को राजगृह में ले गया जो है अजातशत्रु, राजगृह बनाया, और फिर पाटलिपुत्र पहुंचती है। फिर बाद में इसने मतलब पाटलिपुत्र राजधानी थी लेकिन दूसरी राजधानी इसने कहाँ बना दी? वैशाली में। ठीक है, तो शिशुनाग ने वैशाली में स्थापित की। उसके बाद कालाशोक आता है, कालाशोक पाटलिपुत्र को पुनः व्यवस्थित राजधानी बना देता है, और यहाँ से लेकर के आगे कई सदियों वर्षों तक जो है पाटलिपुत्र ही Magadha की राजधानी रहेगी। तो कालाशोक के समय जो एक महत्वपूर्ण घटना होती है, इस समय बौद्ध संगीत की दूसरी बौद्ध संगीत का आयोजन होता है। कौन से? द्वितीय बौद्ध संगीत का आयोजन किसके समय में होता है? कालाशोक। देखो ऊपर से देखा हमने, पहला किसके समय हुआ? अजातशत्रु के समय। दूसरा किसके समय हुआ? कालाशोक के समय में, ठीक है। तो ये दोनों इसी समय आ गए Magadha के शासकों के समय ही, ठीक है। इसके बाद में कालाशोक की कहानी पूरी मैंने बताई थी किस तरीके से महापद्मनंद ने जो है काला कालाशोक के पुत्रों को और उसकी हत्या करके पूरे साम जो है राजघराने को मार करके फिर कौन से मगध नंद वंश की स्थापना करता है कौन? महापद्मनंद, ठीक है। अब महापद्मनंद के समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या है कि ये इसको सर्वक्षत्रांतक कहा गया है। क्या कहा गया है? सर्वक्षत्रांतक। भारत का पहला सर्वक्षत्रांतक कौन था? परशुराम जी थे। परशुराम जी के बाद दूसरा पदवी धारण करने वाला महा वो सर्वक्षत्रांतक किसको कहा गया है? महापद्मनंद को। क्योंकि इसने ये चूंकि एक नापित राजा था, नापित यानी नाई था, इसलिए इसने ये जो है बीड़ा उठाया था कि इस पृथ्वी पर समूल जो है क्षत्रिय हैं उनका हम क्या कर देंगे? विनाश कर देंगे। तो इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? सर्वक्षत्रांतक। और इसके अन्य भी नाम थे, उग्रसेन, अग्रसेन, इसके अन्य भी नाम मिलते हैं, ठीक है। और इसने भारत का पहला एकराट उपाधि धारण करने वाला शासक कौन था? महापद्मनंद था। एकराट, हम इसको देखते हैं उत्तर वैदिक काल में एकराट की संकल्पना आती है, लेकिन वहाँ स्थापित नहीं होती है। एकराट में जो है हमने देखा है कि उत्तर वाले जो राजा थे उनको क्या कहा गया है? विराट कहा गया है। दक्षिण वाले राजा को क्या कहा गया है? भोज कहा गया है। पूरब वाले राजा को सम्राट कहा गया है और पश्चिम वाले राजा को स्वराट कहा गया है। लेकिन जब चारों पर सभी का किसी राजा का शासन हो जाएगा तो उसे क्या कहा जाएगा? एकराट। तो भारत का पहला एकराट कौन था? महापद्मनंद था, एकराट धारण करने वाला, ठीक है। और महापद्मनंद के आठ पुत्र थे, तो आखिरी पुत्र जो धनानंद था उसने लास्ट में शासन करता है। और इसके समय की जो महत्वपूर्ण घटना थी, इसी समय तीन सौ ईसा पूर्व में कौन आता है? सिकंदर आता है भारत में। तीन सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में भारत में प्रवेश करता है और तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में हाइडेस्पीज का युद्ध होता है। किसका युद्ध? हाइडेस्पीज का युद्ध, या फिर इसे वितिस्ता का युद्ध या झेलम का युद्ध भी कहते हैं। किसके बीच होता है? पोरस और सिकंदर के बीच। पोरस का साम्राज्य किस नदियों के बीच में था? झेलम और रावी के बीच। झेलम और रावी के बीच जो है पुरु का साम्राज्य था, और झेलम और सिंधु के बीच जो साम्राज्य था वो किसका था? आम्भी का था, ठीक है। तक्षशिला वाला, तक्षशिला उस समय विश्वविद्यालय था जहाँ का जो है आचार्य कौन था? चाणक्य था, ठीक है, उसी उसी के समकालीन था। तो इस समय इस समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या है? हाइडेस्पीज का युद्ध। लेकिन धनानंद से युद्ध नहीं होता है सिकंदर का, क्योंकि ब्यास नदी को पार ही नहीं कर पाता है। सिकंदर जो है किस नदी को नहीं पार कर पाता है? ब्यास नदी को। भाई इसको पोरस को जीत लिया, पोरस को जीत करके फिर ब्यास नदी तक आता है, लेकिन उस समय बाढ़ भी आ जाई होती आ जाती है, बारिश का मौसम रहता है तो भारत की नदियाँ बाढ़ के समय काफ़ी पानी रहता है उनमें, तो ब्यास नदी को पार नहीं कर पाता है, इसलिए यहाँ युद्ध नहीं होता है, वापस लौट जाता है। लेकिन प्रश्न आएगा कि सिकंदर किस शासक के समय भारत में आया था, तो उसमें दे देगा चंद्रगुप्त मौर्य दे देगा, धनानंद दे देगा। तो चंद्रगुप्त मौर्य उसमें शासक नहीं हुआ करता था जब आया था, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य शासक कब बनता है? 322 या 323 ईसा पूर्व में। दोनों मैं बताता हूँ, कभी 322 भी पूछ सकता है, कभी 323 भी पूछ सकता है, दोनों सब दोनों जो है आते हैं, पूछे जाते हैं, 322 ईसा पूर्व या 323 ईसा पूर्व, दोनों स्रोत मिलते हैं अलग अलग किताबों में, आप देखना, ठीक है। तो इस तरीके से जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से धनाधन धनानंद को सत्ता से हटा करके मार करके फिर कौन से वंश की स्थापना की? मौर्य वंश की। तो मौर्य वंश के सबसे महत्वपूर्ण जो राजा था वो कौन था? चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है अब तक की सबसे बड़ा जो है विस्तार किया, सबसे बड़ा विस्तार किया और इसने बहुत सारे युद्ध किए, ठीक है। और इसका जो है कलिंग विजय भी था। तो पहला कलिंग विजय, कलिंग अभियान किसने किया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। और आखिरी और दूसरा कलिंग अभियान किसने किया था? अशोक ने किया था, ठीक है। अभी अशोक पर आएंगे तब। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है इसने पूरे एक बृहद भारत की जो है स्थापना की। अब भारत की सीमा कहाँ तक पहुँच गई थी? अफगानिस्तान तक। अब इसके समय में एक युद्ध होता है चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, किसके साथ होता है? 305 ईसा पूर्व में एक युद्ध हुआ। 305 ईसा पूर्व में सेल्यूकस निकेटर के साथ चंद्रगुप्त मौर्य का क्या होता है? युद्ध होता है। और उस युद्ध में सेल्यूकस निकेटर की क्या होती है? हार होती है। और हार करके फिर उससे एक संधि होती है 303 ईसा पूर्व में। 303 ईसा पूर्व में संधि किसके किसके बीच होती है? सेल्यूकस और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में। और संधि में उसको जो है चार राज्य मिलते हैं, ठीक है, हेरात, कंधार और जो है काबुल और मकरान, ठीक है। तो इस तरीके से अफगानिस्तान और पाकिस्तान का पूरा भारत में जो है शामिल हो जाता है। तो पूरब से लेकर के पश्चिम तक, अफगानिस्तान तक पूरा भारत, बंगाल से लेकर के उत्तर में जो है कश्मीर से लेकर के और दक्षिण में मैसूर तक जो है पूरा भारत जो है और संग बनाता है पूरा कौन? चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद में इसका बे, बेटा बनता है राजा कौन? बिंदुसार। बिंदुसार के समय में कोई ज़्यादा महत्वपूर्ण घटना नहीं होती, क्योंकि ये जो है पिताजी का पाया हुआ पूरा साम्राज्य था, शासन करना था, तो ये जो है अपना बहुत ज़्यादा कुछ करता नहीं युद्ध उद्ध। लेकिन इसके समय में तक्षशिला का विद्रोह होता है। क्या होता है? तक्षशिला का विद्रोह होता है और उसे दबाने के लिए अशोक को भेजा जाता है। और अशोक उस समय उज्जैनी का क्या था? राज्यपाल था, गवर्नर था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, प्रश्न यहाँ आता है कि अशोक वो बिंदुसार के समय अशोक जो है कहाँ का गवर्नर था? उज्जैन का, उज्जैनी का, ठीक है। उसके बाद में बिंदुसार का बेटा कौन आता है? अशोक। तो अशोक ने जो है काफ़ी कार्य किए, इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें जो है, इसका एक तो एक नाम था देवानाम प्रिय, देवानाम प्रिय या देवानाम प्रिय नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और इसके इसके समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी कलिंग युद्ध। कौन सी युद्ध? कलिंग युद्ध। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में युद्ध होता है कलिंग युद्ध, और उसी के बाद उसका क्या हो जाता है, जो है हृदय परिवर्तन हो जाता है। और फिर ये जो है भेरी घोष की जगह क्या अपनाता है? धम्म घोष। और धम्म घोष के लिए बहुत सारे कार्य करते हैं, अशोक ने उस समय कार्य क्या किया कि अपना धर्म प्रचार के लिए विदेशों में भेजा, जैसे श्रीलंका में अपने बेटी और बेटा को भेजा। बेटा इसका महेंद्र था, बेटी संघमित्रा थी। प्रश्न यहाँ से आते हैं कि संघमित्रा और महेंद्र को कहाँ भेजा गया? श्रीलंका भेजा गया, ठीक है। और भी कई देशों में भेजे गए, लेकिन मुख्य रूप से मैं यही चर्चा इस, इसी इस, इसका कर रहा हूँ क्योंकि प्रश्न यहीं से पूछता है, ठीक है। तो अशोक के समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या थी? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व की कलिंग विजय, कलिंग युद्ध। क्योंकि कलिंग जो है जब नंदवंश का खात्मा हो जाता है तो अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर लेता है और चंद्रगुप्त मौर्य उस तरफ ध्यान नहीं देता क्योंकि छोटा सा राज्य रहता है तो चंद्रगुप्त मौर्य उसकी तरफ ध्यान नहीं देता है। तो ये महत्वपूर्ण घटना रही। इसमें हम लोग चाणक्य देखेंगे, थोड़ा सा मेगस्थनीज भी देखेंगे इसके दौरान। चाणक्य क्या था? चाणक्य दो चीज़ों के लिए जाना जाता है। एक तो इसने एक किताब लिखी थी अर्थशास्त्र, ठीक है, जो कितने कितने पाठ में या कितने जो है अधिकरणों में है? पंद्रह अधिकरणों में। तो प्रश्न यहाँ से आएगा, अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में है? पंद्रह अधिकरणों में। और चाणक्य को भारत का क्या कहा जाता है? मैकियावेली, भारत का मैकियावेली। और एक चीज़ मैं भूल गया, चंद्रगुप्त मौर्य को जो है भारत का पहला स्वतंत्रता सेनानी कहा जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का पहला क्या कहा जाता है? स्वतंत्रता सेनानी, क्योंकि इसी ने जो है आ, पश्चिम के जो प्रांत थे, जो पंजाब था और सिंध था, जो उस समय सेल्यूकस के जो क्षत्रप थे, उन्होंने यूनानी क्षत्रपों को नियुक्त कर दिया था, यहाँ पर शासन कर रहे थे यूनानी क्षत्रप। तो उनसे आज़ाद पहले किसने कराया? राजा बनने से पहले की घटना है। किसको आज़ाद कराया था? पंजाब को और सिंध को। किससे? यूनानी क्षत्रपों से, ठीक है। तो राजा बनने से पहले की घटना, इसीलिए भारत का पहला स्वतंत्रता सेनानी कौन कहलाता है? चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। तो ये हम यहाँ से भी प्रश्न आता। और मेगस्थनीज की बात करेंगे, मेगस्थनीज किसके समय भारत आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। कहाँ से आया था? यूनान से आया था। सेल्यूकस का क्या था? ये राजदूत था। सेल्यूकस का राजदूत था। भारत में आकर के इसने लगभग चार पाँच वर्ष रहा है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, और इसने एक किताब लिखी थी। इस किताब का क्या नाम है? इंडिका। किताब का क्या नाम है? इंडिका, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न आता है, इंडिका किसकी किताब है? मेगस्थनीज से। और मेगस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये पूरा हमारा क्या हो गया, पूरा रिवाइज हो गया। जो प्रश्न यहाँ से आपको निश्चित एक आध प्रश्न मिलेंगे परीक्षाओं में, ठीक है। और इसके अलावा थोड़ा सा और देख लेते हैं, हाँ मौर्य प्रशासन भी देख लेते हैं और समाज किस तरीके से था। देखो मौर्य प्रशासन में हमने बताया कि राजा उस समय क्या था, शक्तिशाली था। केंद्र का, केंद्र में सबसे प्रमुख व्यक्ति कौन था? राजा था। और राजा को सहयोग करने के लिए एक मंत्री परिषद थी। एक क्या थी? मंत्री परिषद थी। मंत्री परिषद में जो सबसे सर्व, सर्व जो सबसे ज़्यादा सर्वोच्च, जो सर्वश्रेष्ठ जो व्यक्ति होते थे, उस किसमें शामिल होते थे? मंत्रिणा में। जैसे आज का जो है आपका कैबिनेट मंत्री होते हैं, ऐसे ही कौन से मंत्री थे? मंत्रिणा। लगभग पाँच छः मंत्रियों का एक जो है समूह होता था, जिसको क्या कहा गया? मंत्रिणा।
और जो प्रमुख मं-, प्रमुख मंत्री थे मंत्रिपरिषद के, वो क्या कहलाए? तीर्थ कहलाए। जो 18 विभाग थे उनके जो है राजनीतिक व्यक्ति कहलाए तीर्थ, ठीक है। और उनके जो अध्यक्ष थे वो क्या कहलाए? 26 अध्यक्ष थे, वो विभागाध्यक्ष कहलाए। जो आज के आईएएस सचिव वगैरह होते हैं उस टाइप के क्या थे? 26 अध्यक्ष थे और 18 तीर्थ थे। तीर्थ जो राजनीतिक व्यक्ति हो गए तीर्थ हो गए, और अध्यक्ष जो विभाग के अध्यक्ष बनाए गए हैं वो क्या हो गए? जो है 26 हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, मौर्य प्रशासन ऐसा था। और समाज के बारे में बात करें तो समाज चाणक्य की नज़रों में कुछ था और मेगस्थनीज की नज़रों में कुछ था। इंडिका में समाज को 7 वर्गों में बांटा गया है। कितने वर्गों में? 7 वर्गों में बांटा गया है। और चाणक्य ने समाज को 4 वर्गों में बांटा है। चतुर्वर्णीय व्यवस्था समाज की बताई है किसने? चाणक्य ने। और इसके अलावा दास प्रथा को चाणक्य ने कहा है कि दास प्रथा यहाँ थी, 9 प्रकार के दास थे भारत में, लेकिन मेगस्थनीज कहता है भारत में दास थे ही नहीं। वो सब हम कहानी बता दिया है पहले ही कैसे दास नहीं थे, ठीक है। और अगर हम जो है कला की बात करें, जैसा कि हमने मतलब वर्बली कल मैंने फिजिकली नहीं पढ़ाया था, लेकिन मैंने जो है, अ, वीडियो बनाया था उस पर, जिन्होंने देखा होगा उनको पता होगा, और ज़रूर है उसको देख लेना, वहाँ से प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो देखो कला की बात करें, यहाँ पर कला किसी, अब यहाँ से कला का विकास होता है, म-, मौर्य वंश से ही कला का विकास होता है। और कलाओं में जो है स्थापत्य कला पहले देखने को मिलती है शुरुआत में चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। स्थापत्य का मतलब क्या होता है? बड़े बड़े भवन महल बनाना क्या कहलाता है? स्थापत्य कहलाता है। स्थापत्य कला किसको कहते हैं? बड़े बड़े राजभवन बनाना, महल बनाना। जैसे आज के समय में क्या है, संसद भवन वगैरह बनाना और या इस तरीके से ये सब क्या है? स्थापत्य। अपना महल भी बनाना, अपना घर भी बनाना, सब क्या है? स्थापत्य कला है, ठीक है। तो स्थापत्य कला में सबसे पहला नाम किसका आता है? चंद्रगुप्त मौर्य का। चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है जो पाटलिपुत्र नगर थी उस नगर को बहुत बेहतरीन तरीके से बनाया था। उस नगर को बहुत बेहतरीन तकर-, तरीके से बनाया था। नगर को चारों तरफ जो है लकड़ियों के जो है बड़े-बड़े पिलर्स से उसको जो है बाउंड्री वाल किया था, जो है चार दीवारी की थी, ठीक है। और इसके अलावा बीच में फिर खाई खोद दी थी और फिर पाटलिपुत्र नगर था, लगभग जो है, अ, 44 फीट चौड़ी जो है खाई थी और उसमें पानी भरा रहता था, 600 फीट गहरी फा-, खाई थी। तो इससे पाटलिपुत्र नगर बहुत ज़्यादा सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण था। और उसी में जो है राजप्रसाद था कुम्रहार में, कुम्रहार मैंने बताया है पाटलिपुत्र का ही जो है छोटा सा भाग था, जहाँ पर राजप्रसाद था। राजप्रसाद मतलब राजा के रहने का कक्ष था, जहाँ पर राजा रहता था और उसकी सुरक्षा के लिए सैनिक रहते थे, ठीक है। और जो है वहाँ मंत्री परिषद बैठती थी, जो है खास सभा होती थी राजा की, मंत्रियों की सहायता से जो है, अ, सही, मंत्रियों के सहयोग से जो है मंत्रणा होती थी, राजा करता था। और वहीं पर रनिवास था, कहाँ पर? कुम्रहार में। और ये आज भी खुदाई से कुम्रहार में मिले हैं, लकड़ी के इसके भवन मिले हैं। तो हमको साक्ष्य क्या मिलता है? पुरातात्विक साक्ष्य से इसकी जानकारी मिलती है, ठीक है। तो ये तो स्थापत्य कला में जो है चंद्रगुप्त मौर्य का बहुत अच्छा योगदान रहा है। इसके बाद में अशोक ने बहुत अच्छा कार्य किया जो है, इसने जो है अभिलेख लिखे। अभिलेखों को हम तीन भागों में बांट सकते हैं, जो है एक तो आपका शिलालेख हो गया और दूसरा हो गया स्तंभ लेख और तीसरा हो गया गुहा लेख, गुहा लेख या गुफा लेख। तो अभिलेख कितने भागों में बांटा जाता है? तीन भागों में। कौन सा? शिलालेख। शिलालेख मतलब बड़े बड़े शिला पट, शिलपट्टों पे, बड़े बड़े शिला शिला पे जो है पत्थरों पे लिखवाया गया, उसको क्या कहा गया? शिलालेख। शिलालेख भी दो प्रकार के हैं, दीर्घ शिलालेख और लघु शिलालेख। दीर्घ शिलालेख जो है चौदह लेखों का एक जो है समूह होता है। जैसे हमने मान लो हम यहाँ बोर्ड पे लिखते हैं ना, जैसे ये पॉइंट लिखा है तो पहला पहला लेख ये हो गया, दूसरा लेख ये हो गया। अब ये एक लाइन में भी हो सकता है, दो लाइन में, तीन लाइन में भी हो सकता है। तो कह सकते हो एक पैराग्राफ है ये, मतलब चौदह पैराग्राफ का जो है लेख था। क्या? महाशिलालेख या दीर्घ शिलालेख, चौदह जो है पैराग्राफ का या चौदह जो है आदेशों का क्या था, समूह था। और उस ये कहाँ से मिले हैं? आठ स्थानों से मिले हैं। कितने स्थानों से? आठ स्थानों से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और इनको लिखा किसमें गया है? प्राकृत भाषा में। यहाँ प्रश्न आता है कि जो है अभिले जो इसके अशोक के अभिलेख लिखे गए हैं किस भाषा में लिखे गए हैं? प्राकृत भाषा में। किस भाषा में? प्राकृत भाषा में। और यहाँ पर लिपि जो लिपा पोती की गई है वो किस लिपि में की गई है? तो चार लिपियों को देखने को मिलता है जो भारत से मिले हैं। आठ में से छः स्थान भारत से प्राप्त हुए हैं। कितने स्थान? छः स्थान। तो वो छः स्थानों से जो प्राप्त हुए हैं अभिलेख, शिलालेख, उसमें क्या कौन से लिपि का प्रयोग हुआ है? ब्राह्मी लिपि का। कौन सी लिपि का? ब्राह्मी लिपि का। और इसके अलावा जो है पाकिस्तान से दो स्थान प्राप्त हुए हैं, उसमें जो है खरोष्टी लिपि का इस्तेमाल किया गया है। कौन सी लिपि? खरोष्टी लिपि। और इसके अलावा आरमाइक और यूनानी लिपि, आप पिछ, पुराना पिछला वाला वीडियो देख लेना, पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार से ये अभिलेख जो है दीर्घ हो गया, एक लघु अभिलेख भी है, वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। और स्तंभ लेख, स्तंभ लेख का मतलब जो है एकात्मक पत्थर, एक पत्थर को जो बलुआ पत्थर था उस एक बलुआ पत्थर को काट करके, मतलब उसमें कोई ज्वाइंट नहीं मिलेगा, पूरा पूरा पत्थर काट करके और उसके जो है काफ़ी ऊंचे ऊंचे, कई फीट, दस पंद्रह फीट ऊंचे, ठीक है, इतने ऊंचे ऊंचे क्या बनाए, पिलर्स बनाए गए हैं, स्तंभ बनाए गए थे। और उन स्तंभों पर भी क्या किया गया है, राजा राजादेश लिखा गया है, राजा राजा ने जो आदेश लिखा था उस पर लिखवाया है, ठीक है। उस पत्थर को पॉलिश किया गया, चिकना किया गया, ये सब बहुत इसकी विशेषता थी पत्थरों की। तो यहाँ पर ये सब चीज़ देखने को मिलता है। और स्तंभ जो यहाँ से प्राप्त होते हैं, खास करके सारनाथ का स्तंभ है, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। अशोक का स्तंभ कहाँ मिलता है? सारनाथ से मिलता है। कहाँ से मिलता है? सारनाथ से। इसके अलावा बहुत कई जगहों से मिलता है। बिहार में जो है चंपारण से भी तीन स्तंभ मिलते हैं इसके, वो सब आप पीछे देखोगे वीडियो तो मिल जाएगा। और गुहा लेख, गुफा, गुफाएं, गुफा बनाए जाते थे जो है किसी जो है संत को, किसी महात्मा को दान देने के लिए। जैसे पहाड़ है उसको काट करके और गुफा बना दिया तो उसको कहा गया गुहा। क्या कहा गया? गुहा। Cave, cave script, cave edict कहा गया। और उस पर लिखाया भी जाता था और उसको दान में दिया गया। किसको दान में दिया गया है? यहाँ पर जो है एक संप्रदाय था आजीवक संप्रदाय। कौन सा संप्रदाय? आजीवक संप्रदाय। तो प्रश्न आएगा कि अशोक ने गुफा निर्मित करके कौन से संप्रदाय को दान में दिया? आजीवक संप्रदाय। आजीवक संप्रदाय मानने वाला कौन राजा था? बिंदुसार। बिंदुसार ने आजीवक संप्रदाय को माना था। अर्थात आजीवक संप्रदाय का मतलब होता है ना किसी भी धर्म को नहीं मानना, किसी भी धर्म को नहीं मानना, नास्तिक कह सकते हो। तो आजीवक संप्रदाय को दान में दिया था किसने? अशोक ने। और उसके पौत्र, उसके पौत्र दशरथ, उसका पौत्र था दशरथ, उसने आजीवक संप्रदाय को जो है नागार्जुनी पहाड़ी और जो है अपना ये बिहार में है नागार्जुनी पहाड़ी और एक पहाड़ी और है, उन पहाड़ियों को काट करके जो है क्या बनाया था? गुफा बनाया था। और इसके अलावा, इसके अलावा स्तूप बहुत महत्वपूर्ण है। क्या है? स्तूप। स्तूप जो है क्या होता है? एक ढेर होता है जो महात्मा बुद्ध के अवशेष थे, मरने के बाद में जो राख वगैरह निकलती नहीं, उसमें से कुछ अवशेष हड्डी वगैरह निकलते हैं, तो उनको आठ भागों में बांटा गया था और उन आठ जगहों पे क्या बनाया गया था? स्तूप। लेकिन इसके बाद बहुत सारे स्तूप बनाए गए, क्योंकि महात्मा बुद्ध के अलावा उनके जो अनुयायी थे, उनके जो शिष्य थे, उन शिष्यों के भी जो है अवशेषों पर स्तूप बनाए गए। तो अशोक ने लगभग चौरासी हज़ार स्तूप बनाए थे, ऐसा लिखा हुआ मिलता है। छोटे बड़े सब, इतने बड़े छोटे बड़े स्तूप क्या है? जैसे आप हमारे यहाँ क्या है, यहाँ पर जो है मरने के बाद में लोग खेतों में क्या बना देते हैं? छतरी बनाते हैं ना, तो उसी टाइप की छतरी ही थी। क्या जो है एक तरीके से जो है बुद्ध जी के जो है उनके जो है, हाँ गुम्बद तो हाँ तो गुम्बद नुमा ही होता है, लेकिन उसको स्तूप कहा जाता है, ठीक है। और इसका दूसरा नाम चैत्य भी है, क्योंकि चिता के ऊपर बनाया गया है, इसलिए इसको क्या कहा गया है? चैत्य कहा गया है। तो ये सब महत्वपूर्ण चीज़ें चीज़ें थी जो हमने रिवाइज किया है।
अरे भैया रुको रुको रुको, रुकावट के लिए खेद है भैया। वीडियो देखा तो बढ़िया लागत हो तो का लाइक मार दो, एक लाइक तो जरूर बनत है। और अगर बहुत अच्छा हो तो अपने दोस्तन के यहाँ भी शेयर करो, जिससे उनका भी नॉलेज मिले। और अगर चैनल अगर सब्सक्राइब न किए हो तो अभी चैनल वो भी सब्सक्राइब कर लो और कमेंट भी छोड़ दो बीच में यहाँ। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स तो आप लोग पढ़ते नहीं हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारे नॉलेज हैं, जितना कंटेंट है सब वही मिल जाएगा। जो भी हम इसमें पढ़ाए रहे हैं उसका पूरा कंटेंट वही मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक किया करो। चलो आगे देखते।
अब देखो हम कुछ प्रश्न लेके आए हैं, उस प्रश्न को आपको बताना है। बहुत सारे प्रश्न यहीं से मिल जाएंगे जो हमने रिवाइज कराया है, ठीक है। पहला प्रश्न है, महाजनपदों का उल्लेख किस ग्रंथ में हुआ है? अंगुत्तर निकाय व भगवती सूत्र, अर्थशास्त्र व इंडिका, ऋग्वेद व भगवती सूत्र, ऋग्वेद व अंगुत्तर निकाय। तो किसमें हुआ है? अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र में। अर्थशास्त्र किसने लिखा था? चाणक्य ने। और इंडिका किसने लिखी है? मेगस्थनीज ने, ठीक है। और ऋग्वेद किसने लिखा है?
ऋग्वेद किसी ने लिखा नहीं है। हाँ, कृष्ण द्वैपायन ने संकलित किया है इसको, जो है और भी लोगों ने संकलित किया है। कृष्ण द्वैपायन इसमें से एक प्रमुख ऋषि थे जिन्होंने संकलित किया है, ठीक है। संकलन है, लिखा नहीं गया है, किसी एक व्यक्ति ने इसको लिखा नहीं, राइटर नहीं है। वेद व्यास ने जो है, देखो ये, ये सब संकलन किया है, वेद व्यास और ये सब उन्हीं को कहा गया है जो कृष्ण द्वैपायन थे ना, उन्हीं को वेद व्यास कहा गया है। तो इन्होंने क्या किया है, इस, इसको संकलित किया है, वेदों को संकलित किया। और वेद कहाँ से आए हैं, ये जो है ऐसा कहा जाता है ईश्वरीय जो है ये संरचना है। ईश्वर ने जो है ऋषि मुनियों को ज्ञान दिया कि इस तरीके से ये ज्ञान है और इनको संकलन किया गया। तो ये है, ये आप जो है हमने पढ़ाया है, इसको आप देखोगे वहाँ तो मिल जाएगा। और दूसरा प्रश्न, सोलह महाजनपदों के युग में मथुरा इनमें से किसकी राजधानी थी? सोलह महाजनपद अभी हमने रिवाइज भी किया है। तो मथुरा किसी की राजधानी थी? वज्जी की थी, वत्स की थी, काशी की थी, सूरसेन की थी? सूरसेन की थी। तो हमारा आगरा भी किसमें था? सूरसेन में, सूरसेन में था। और वज्जी की राजधानी क्या थी? वैशाली, ठीक है। वैशाली का एक संघ था, गणराज था क्या वो, लिच्छवी, जिसकी राजधानी वैशाली थी। वज्जी के आठ संघ थे। वज्जी जो है कितने संघों का बना था? आठ संघों का, ठीक है। आठ संघ जो क्या थे? गणराज थे। आठ संघ क्या थे? गणराज थे। तो वो किसमें थे? वज्जी में थे, जिसमें से लिच्छवी एक थी और लिच्छवी की राजधानी क्या थी? वैशाली थी। और मत वत्स जो है, वत्स की राजधानी क्या थी? कौशाम्बी। वर्तमान इलाहाबाद का क्षेत्र जो है वो सब क्या था? वत्स था। और काशी की राजधानी क्या थी? वाराणसी। वरुणा और अस, असी नमक दो नदियों के किनारे बसा है, इसलिए इसको वाराणसी कहा गया, ठीक है। निम्न में से कौन सा प्राच, अच्छा हाँ, काशी किसको दहेज में मिलता है? दहेज में मतलब किस, किसको? बिंदुसार या बिंबिसार? बिंबिसार, ठीक है। तो बिंदुसार और बिंबिसार में अंतर समझ जाना। निम्न में से कौन सा प्राचीन महाजनपद राजस्थान में स्थित था? अवंती, कंबोज, मत्स्य, पांचाल। अवंती मैंने क्या पूछा? राजस्थान में। अवंती कंबोज में भी नहीं था। देखो राजस्थान में जो है अवंती था, कौन सा था वो? मत्स्य था, मत्स्य था, मत्स्य था, मत्स्य जिस जिसके जो विराट विराटनगर जिसकी राजधानी थी, मत्स्य की राजधानी क्या थी? विराटनगर। भरतपुर वाला क्षेत्र, जयपुर वाला क्षेत्र किसमें आता था? मत्स्य में आता था। और जो अवंती था वो किसमें था? मध्य प्रदेश में था। इसकी दो राजधानियां थी, उज्जैन और माहिष्मती, उज्जैन और माहिष्मती। और जो कंबोज था ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के भाग में था। इसकी राजधानी क्या थी? हाटक, राजपुर हाटक, ठीक है। और एक पांचाल था, पांचाल की राजधानी क्या थी? अहिच्छत्र, ठीक है। और दूसरी काम्पिल्य भी थी। उत्तरी राजधानी जो है अहिच्छत्र थी और दक्षिणी राजधानी काम्पिल्य थी। जो फर्रुखाबाद और बरेली वाला हिस्सा आता है वो किसमें था? पांचाल में था। चौथा प्रश्न है, सूची में मिलान करना है, सूची एक का सूची दो से मिलान करना है। तो इसमें एक तरफ महाजनपद दिया गया है, दूसरी तरफ राजधानी दी गई है। तो अंग की राजधानी क्या थी? चंपा। मिलान करने की जरूरत ही नहीं, बताते जाओगे। वज्जी की राजधानी वैशाली। चेद की राजधानी शक्तिमती। अस्मक की राजधानी पोटन या पाट पाट हाँ पोट, पोटली या पोटली या पोटन, ठीक है। और ये दक्षिण भारत की एकमात्र जो है महाजनपद था। दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद कौन था? अस्मक। किस नदी के किनारे स्थित था? गोदावरी नदी के किनारे, ठीक है। पांचवा प्रश्न है, ये, ये भी जो है महाजनपद से ही है। महाजनपद के शासकों का बताना है आपको, जो है मिलान करना है। मगध का शासक कौन था? इसमें देखो मैं बता देता हूँ, शासक, शासकों के नाम एक तरफ दिए प्रसेनजित, बिंबिसार, चंड प्रद्योत और चेटक, और एक तरफ महाजनपद दिया है मगध, कौशल, लिच्छवी, अवंती। तो बताओ मगध का कौन सा शासक था? बिंबिसार। मगध का कौन था? बिंबिसार था। कौशल का कौन था? प्रसेनजित, प्रसेनजित था कौशल का ना। प्रसेनजित ने जो है, हाँ प्रसेनजित ही है, प्रसेनजित ने जो है महाकौशला का विवाह किया था किससे? बिंबिसार से, ठीक है। महाकौशला का विवाह किया था, उसकी बहन थी। और लिच्छवी, लिच्छवी का राजा कौन था उस समय? चेटक था। लिच्छवी का चेटक था। और चेटक दो दो चीज़ों के लिए जाना जाता है, एक तो उसकी बहन थी त्रिशला, जो किसकी मम्मी थी? महावीर स्वामी की, ठीक है। और और जो है इस, इसने अपनी बेटी का विवाह किया था, चेलना का विवाह किससे किया था? बिंबिसार से किया था, किया था ना। तो अब ये रिश्ते आप लोग बनाते रहना कि महावीर स्वामी और उनमें कौन सा रिश्ता था, ठीक है। और आ, अवंती का राजा कौन था? चंड, चंड प्रद्योत। किस लिए जाना जाता है? जीवक के लिए जाना जाता है। जीवक को भेजा था किसने? बिंबिसार ने इसके राज दरबार में, क्योंकि ये बीमार था, इसको जो है पीलिया रोग हो गया था, ठीक है। तो ये पांच प्रश्न हो गए। छठवां प्रश्न देखते हैं। ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? पहला गणराज्य कौन था विश्व का? हाँ, लिच्छवी और या वैशाली, अगर ऑप्शन में आ जाए तो वैशाली भी कर सकते हो, क्योंकि वैशाली इसकी राजधानी थी। तो यहाँ पर हमने लिखा है वैशाली, पाटलिपुत्र, एथेंस और यूनान। ये प्रश्न आया है राजस्थान पीसीएस में, ठीक है। तो वैशाली आप कर सकते हो, क्योंकि वैशाली जो है लिच्छवी की क्या थी? राजधानी थी। गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद, गोदावरी नदी के तट पर कौन सा महाजनपद था? अस्मक था, ठीक है। और इसके अलावा वत्स दिया है, कंबोज दिया है, ये सब तो बता ही दिया मैंने कि कंबोज की क्या राजधानी थी, अवंती की क्या थी। आठवां प्रश्न, मगध में हर्यंक वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? हर्यंक वंश का वास्तविक संस्थापक बिंबिसार। इसमें भट्टीय भी दिया है, अजातशत्रु दिया है, बिंदुसार दिया है, तो कौन सा होगा? बिंबिसार। भट्टीय जो था वो प्रथम संस्थापक था। और अजातशत्रु के समय में क्या हुई थी? प्रथम बौद्ध संगीत हुई थी। और बिंदुसार जो है किसका बेटा था? चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा था। और इसने जो है आ, क्या मंगाया था? तीन चीज़ें मंगाई थी। कहाँ से? यूनान से जो है दार्शनिक मंगाया था और मदिरा, काहे की मदिरा? अंगूर की मदिरा और अंजीर, तीन चीज़ों को मंगाया था, ठीक है। लेकिन वहाँ से जो है दो चीज़ दिया था लेकिन दार्शनिक को नहीं दिया गया था, ठीक है, तो ये ध्यान रखना, इसके समय की महत्वपूर्ण घटना ये। और नवा प्रश्न, निम्न में से कौन सा एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा है? मगध साम्राज्य की कई राजधानियां थी, तो गिरिव्रज भी दिया है इसमें, राजगृह दिया है, पाटलिपुत्र दिया है, कौशाम्बी दिया है। कौशाम्बी नहीं दी, ठीक है। कौशाम्बी किसकी राजधानी थी? वत्स महाजनपद की, वत्स की इलाहाबाद के आसपास है तो कौशाम्बी, इसलिए। निम्नलिखित मगध राजवंशों को काल कालानुक्रम व्यवस्थित करना है। अब ये जो राजवंश हैं इनको कालानुकर कालानुक्रम व्यवस्थित करना है, तो इसमें पहले पे दिया है नंद, नंदवंश, शुंगवंश, मौर्यवंश, हर्यंक वंश। अब इसमें मैंने एक अलग से दे दिया, शुंग वंश अभी पढ़ाया नहीं है, लेकिन जब पढ़ाया नहीं तो बाद में आएगा, तो कौन सा हो जाएगा? पहले पहले हर्यंक हो जाएगा, फिर हाँ, तो शिशुनाग नहीं दिया है इसमें, शुंग दिया है उसकी जगह, तो मौर्य हो जाएगा, वो नंद हो जाएगा, नंद के बाद फिर मौर्य, और मौर्य के बाद फिर कौन सा आ जाएगा? शुंग वंश। शुंग वंश कल से शुरू होगा हमारा, ठीक है, तो इस तरीके से ये हो जाएगा। और ग्यारहवां प्रश्न, शिशुनाग ने किस हर्यंक वंशीय शासक की हत्या कर मगध पर शिशुनाग वंश की नींव डाली थी? हाँ, किसने नहीं, किस हत्या किसकी की थी? बिंबिसार नागदशक की हत्या की थी। किसने? भट्टिये ने की थी, भट्टिये ने की थी नागदशक की, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक है। और इसमें ऑप्शन में दिया है कि अजय अजातशत्रु, उदयभद्र, अनिरुद्ध, ये सब जो है हर्यंक वंश के शासक थे। तो पहला भट्टिये हो गया, लेकिन उसके बारे में ऐतिहासिक जानकारी नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा उसके बाद में कौन था? बिंबिसार था। बिंबिसार के बाद में कौन आता है? अजातशत्रु। अजातशत्रु के बाद में उदयन आता है, उदयन के बाद में अनिरुद्ध आता है, अनिरुद्ध के बाद में आता है मुंडक या मुंड, ठीक है, और उसके बाद में आता है नागदशक, ठीक है, तो ये याद रखना। लेकिन वो तीन ही आप याद रखो, मुख्य तो वही है, तीन ही है। और दस प्रश्न हो गए, ग्यारह हो गए शायद, हाँ ग्यारह हो गए। बारहवां प्रश्न है, एक राट की उपाधि धारण करने वाला भारत का प्रथम राजा था महापद्मनंद, ठीक है। हाइडस्पीज का युद्ध जो कि 326 ईसा पूर्व में हुआ था, किस नदी के तट पर लड़ा गया था? झेलम। झेलम को, झेलम की जो वैदिक ना, नाम क्या था? वितस्ता, ठीक है। और सिंधु नदी से लेकर के, इसमें सिंधु भी ऑप्शन दिया है, रावी भी दिया है, ब्यास भी दिया है। तो सिंधु की एक सभ्यता ही थी, सिंधु सभ्यता, ठीक है। और इसके अलावा सिंधु से लेकर के झेलम तक किसका साम्राज्य था? आम्बिका था, जो तक्षशिला राज्य था। तक्षशिला उस समय राज्य हुआ करता था, तक्षशिला एक केंद्र था, विश्वविद्यालय था, ठीक है। भारत का मैकियावेली किसे कहा गया है? चाणक्य, या इसमें ऑप्शन में दिया है विष्णुगुप्त, तो कौन होगा? विष्णु। अब चाणक्य के कई नाम थे, जिसमें से तीन मुख्य नाम तो और भी तीन के अलावा बहुत और नाम थे, तो चाणक्य था, विष्णुगुप्त था और कौटिल्य था, ठीक है। तो ये तो याद ही रखना है, ठीक है। और इसके अलावा ऑप्शन में पतंजलि दिया है। पतंजलि कौन था? जिसने महाभाष्य की रचना की थी। पतंजलि ने महाभाष्य की रचना रचना की थी। ये आता है शुंग वंश में, किसके समय? अभी हम लोग कल पढ़ेंगे पतंजलि के बारे में। और आर्यभट्ट है, कालिदास है, तो कालिदास तो जो है इसके ज्ञाता थे। ये सब आगे आएंगे, गुप्त वंश में आएंगे, ठीक है, तो वहाँ अध्ययन करेंगे। यूनानी लेखक जस्टिन द्वारा किसे सैंड्रोकोटस कहा गया है? सैंड्रोकोटस एक नाम सैंड्रोकोटस था, किसका नाम था?
यूनानी लेखक सैंड्रोकोटस एंड्रोकोटस किसका नाम था? चंद्रगुप्त मौर्य का। चंद्रगुप्त मौर्य का क्या नाम था? सैंड्रोकोटस एंड्रोकोटस, ये भी नाम मिलता है कहाँ से? यूनानी दर्श, यूनानी साहित्यों में मिलता है, ठीक है। और इसे क्या कहा गया? प्रथम, भारत का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कहा गया। निम्नलिखित में से राज्य के सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का दूसरा अंग कौन सा था? हमने राज्य जो चाणक्य ने किताब लिखी थी, कौन सी? अर्थशास्त्र, उसमें राज्य के सप्तांग सिद्धांत भी लिखा है। क्या लिखा है? राज्य के सप्तांग सिद्धांत, जिसमें राजा पहला होता है, दूसरा अमात्य होता है, इस तरीके से ना। अच्छा, हमने बता ही दिया अमात्य, तो हमने पूछा ही था दूसरा अंग कौन सा था, तो अमात्य था। तो इस तरीके से सात सिद्धांत थे, कौन कौन से थे? राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग और जो है इसके अलावा कोष था पांचवा, छठवां जो था आपका दंड था या सेना था, और लास्ट वाला जो था वो क्या था? मित्र। हाँ बिल्कुल, लास्ट वाला और पहला प्रश्न पूछा गया है, लास्ट वाला भी पूछा गया है कि सप्तांग सिद्धांत के अनुसार जो है सबसे जो है कौन सा अंग आता है राज्य का, तो मित्र आता है, लास्ट का मित्र आता है। और हमने यहाँ दूसरा पूछ लिया, दूसरा क्या है? मंत्री। पहला तो राजा ही होगा, ठीक है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? हाँ, तो इसमें लिखा है सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन, राजनीतिक दांव पेच, धार्मिक जीवन। राजनीतिक दांव पेच पे सत्रह प्रश्न हो गए। अठारहवां है, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को किस वर्ष में पराजित किया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस से युद्ध हुआ था उसका, कौन से सन में हुआ था? तीन सौ, तीन सौ पाँच ईसा पूर्व में, ठीक है। ये तो अभी रिवाइज कराया है मैंने, ध्यान रखा करो ना। इसमें ऑप्शन में दिया है तीन सौ बाईस ईसा पूर्व, तीन सौ पाँच ईसा पूर्व, तीन सौ तीन ईसा पूर्व, तीन सौ पाँच एडी। अब यहाँ पर ध्यान रखना, ईसवी भी पूछ सकता है और ईसा पूर्व भी। तो तीन सौ पाँच क्या होगा? ईसा पूर्व होगा, यानी ईसा मसीह से पहले वाला समय, ठीक है। तो ये हुआ था तीन सौ पाँच ईसा पूर्व में सेल्यूकस के साथ। और संधि कब हुई थी? तीन सौ तीन ईसा पूर्व में सेल्यूकस के साथ संधि हुई थी तीन सौ तीन ईसा पूर्व में। किसके शासनकाल में डेमिकस यानी सीरियाई राजदूत भारत आया था? बिंदुसार के समय में, ठीक है। यूनानी राजदूत था कौन सा? सीरिया का, डीमे, डिमेकस। किसके समय आया था? बिंदुसार के समय। और चंद्रगुप्त मौर्य के समय में कौन आया था? मेगस्थनीज। कहाँ से आया था? यूनान से आया था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। और कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है। कलिंग युद्ध के बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है? तेरहवें शिलालेख से व हाथी गुम्फा अभिलेख से, पहला ऑप्शन हो गया। दूसरा हाथी गुम्फा या रुम्मिनदेई स्तंभ लेख से, और तीसरा है प्रथम शिलालेख व तेरहवें शिलालेख से, और डी वाला है कुछ नहीं इनमें से, पहला वाला हो गया तेरहवें शिलालेख से और हाथी गुम्फा अभिलेख से। कल वाला पिक्चर देख लेना, हाँ, पिक्चर नहीं वीडियो <laughs> उसमें पूरा बताया गया है, ठीक है। तो तेरहवें शिलालेख और हाथी गुम्फा अभिलेख से, हाथी गुम्फा अभिलेख जो है यहाँ, ये कहाँ से संबंधित? कलिंग से। कलिंग का राजा खारवेल था। खारवेल लिखता है कि जो है आ, कलिंग युद्ध हुआ था अशोक के समय, और कलिंग के राजा कौन था? कलिंग का राजा कलिंग का कलिंग से तो युद्ध ही हुआ था उसका, अशोक का। तो देख लेना एक बार, चेक कर लेना, ठीक है। कलिंग का राजा और अशोक के साथ दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में क्या हुआ था? कलिंग का युद्ध हुआ था। तो इसके बारे में जानकारी के दो स्रोत हैं, एक तेरहवें शिलालेख अशोक के, मैंने बताया ना चौदह शिलालेख हैं, चौदह क्या है? चौदह। तेरह नंबर वाले शिलालेख में क्या लिखा हुआ है? कलिंग के युद्ध के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। और इसके अलावा हाथी गुम्फा अभिलेख, हाथी जितना विशाल गुफा होगा उस पर लिखा लिखा होगा खारवेल ने, खारवेल ने लिखा है, किसने लिखा है? खारवेल ने लिखा है, ठीक है। और रुम्मन देई स्तंभ लेख जो है ये नेपाल से मिला है, लुम्बिनी के पास से। और लुम्बिनी किस लिए जाना जाता है? माता बुद्ध के जन्मस्थली के लिए। तो अशोक अपने बीसवें वर्ष में, शासनकाल के बीसवें वर्ष में कहाँ जाता है? लुम्बिनी जाता है। और वहाँ पर एक स्तंभ जो है वो शिलालेख गड़वाता है, स्तंभ लेख, सॉरी शिलालेख नहीं, नहीं छोटा शिलालेख था, छोटा शिलालेख था, लघु शिलालेख था, कौन सा? रुम्मन देई। तो रुम्मन देई पे क्या लिखवाता है कि यहाँ की जनता से जो है कर कम लिया जाएगा, एक बटे आठ। तो कर कितना लिया गया? एक बटे आठ। तो कहाँ पे? लुम्बिनी से, ठीक है। और प्रथम शिलालेख में लिखा है कि जीव हत्या नहीं करनी चाहिए। जो शिलालेख में चौदह बातें लिखी गई हैं उसमें पहले लाइन में क्या लिखा गया है? जीव हत्या नहीं करनी चाहिए, ठीक। इक्कीसवां प्रश्न, मौर्यकालीन प्रांत दक्षिणापथ की राजधानी थी। दक्षिणापथ, मौर्यकाल में पांच राज राज्य थे, तो उसमें दक्षिणापथ की राजधानी क्या थी? ऑप्शन में तक्षशिला, उज्जैनी, स्वर्णगिरी, तोसली। स्वर्णगिरी, स्वर्णगिरी। तक्षशिला किसकी राजधानी थी? उत्तरापथ की। तक्षशिला किसकी राजधानी थी? उत्तरापथ की। और उज्जैनी जो है किधर था? पश्चिम वाले क्षेत्र में, ठीक है। पश्चिम वाले क्षेत्र की क्या राजधानी थी? उज्जैनी। और जो प्राची, प्राची या प्राची जो पूर्वी क्षेत्र था उसकी राजधानी क्या थी? तोसली। वो तोसली उसकी थी, क्या नाम है? कलिंग की। कलिंग भी एक राज्य था। और जो मगध वाला क्षेत्र था जिसको पूर्वी भारत क्षेत्र कहा गया है, पूर्वी या प्राची कहा गया है, उसकी राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र। तो अशोक के समय कितने राज्य थे? पांच राज्य थे, पांच प्रांत थे, ठीक है। तो पांचों प्रांतों को आप एक बार और देख लेना। और इसके अलावा बाईसवां प्रश्न है, अध्यक्ष और विभाग दिए हुए हैं। एक तरफ अध्यक्ष दिया है, मौर्यकालीन अध्यक्ष थे जो हमने बताया है कितने अध्यक्ष थे? छब्बीस। छब्बीस अध्यक्षों में से कुछ अध्यक्ष के नाम दिए हैं, उनके विभाग दिए हैं चार के। पन्या अध्यक्ष किससे संबंधित था? पन्या, पन्य, पन्य किससे संबंधित? व्यापार, कहते हैं ना पणी, पन्य, वाणिज्य व्यापार। तो वाणिज्य व्यापार विभाग किसके हाथ में था? पन्य अध्यक्ष के पास। और सीता अध्यक्ष तो जानते ही हो गए किसका? भूमि, राजकीय भूमि। और सुरा अध्यक्ष, सुरा आबकारी, आबकारी विभाग, आबकारी विभाग, ठीक है। और सुना अध्यक्ष बूचड़ खाना, सुना, सुना अध्यक्ष बूचड़ खाना, ठीक है। दस प्रश्न और हैं, बस हो गया पूरा। मेगस्थनीज की पुस्तक इंडिका के अनुसार मौर्यकालीन नगर का प्रशासन कितने समितियों द्वारा संचालित था?
जो मेगस्थनीज ने किताब लिखी थी इंडिका, तो उसके अनुसार जो नगर का प्रशासन था कितनी समितियों द्वारा संचालित किया गया? छह समितियों द्वारा। नगर प्रशासन और सैन्य प्रशासन दोनों कितनी समितियों से संचालित हुआ? छह समितियों से, ठीक है। और कितने सदस्य थे उसमें? हर समिति में पांच सदस्य हुआ करते थे। तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया है चार, पाँच, छः, सात, सीधे ऐसे प्रश्न पूछ लेता है, तो छः सदस्य, ठीक है। इसको याद रखोगे तब याद आएगा, नहीं वहाँ भूल जाओगे। चार, पाँच, छः ऐसे दे देता है। तो छः सदस्य थी और पाँच, हर सदस्य, हर समिति में कितने सदस्य थे? पांच सदस्य थे और छः समितियाँ थीं, छः समितियाँ थीं। और चौबीसवां प्रश्न है, इंडिका में मौर्यकालीन समाज को कितने वर्गों में बांटा गया है? इंडिका कितने? सात भागों में, सात वर्ग में, ठीक है। तो इसमें चार, पाँच, छः, सात दिया है, तो सात वर्ग हुए। एक दार्शनिक था, किसान था, इस तरीके से सात वर्ग थे, ठीक है। और हाँ, पशुपालक और जो है सैन, हाँ सैनिक वगैरह ये सब थे। सभा, सभासद सबसे छोटा था, सभासद सबसे बड़ा कौन था? किसान वर्ग था। पच्चीसवां प्रश्न है, मौर्य समाज में आजीवन विवाह न करने वाली विधवा को क्या कहा जाता था? छंदवासिनी। क्या कहा गया है? छंदवासिनी। मौर्य समाज में आज विधवा को भी विवाह करने का अधिकार था, बाद में नहीं होता है, लेकिन मौर्य समाज में विधवा को विवाह करने का अधिकार था, जिसको अगर नहीं करना चाहे, स्वतंत्र जीवन जीना चाहे तो उसको क्या कहा गया? छंदवासिनी, ठीक है। इसके अलावा अनिष्कासिनी, असुरपस्या और रूपाजीवा, ये तीन ऑप्शन और दिए। तो अनिष्कासिनी और असुरपस्या किसको कहा गया है? जो जो सूर्य का दर्शन ना करती, जो घर से बाहर ना निकलती हो उसको अनिष्कासिनी, और जो सूर्य के जिसको दर्शन ना हो उसको क्या कहा गया? असुरपस्या, अर्थात जो है पर्दा प्रथा थी, ठीक है। और रूपा जीवा जो है यहाँ पर जो है गणिका को कहा गया है। छब्बीसवां प्रश्न है, मुद्रा और धातु से संबंधित है। मौर्यकालीन मुद्रा और किस धातु की वो मुद्रा बनी थी? जैसे निष्क है, किस धातु की थी? सोने का था। और सतमान, सतमान चांदी का था। और पर्ण, पर्ण किस धातु का था? चांदी का। और कारसा और पर्ण किस धातु का था? चांदी का था। और कांकड़ी किस धातु का था? तांबे का। और एक मासक भी था, कांकड़ी के साथ साथ में एक कौन था? मासक भी था, ठीक है। सत्ताईसवां प्रश्न, ताम्रलिप्ति बंदरगाह कहाँ अवस्थित था? ताम्रलिप्ति बंदरगाह कहाँ पर था? सौराष्ट्र में, बंगाल में, श्रीलंका में, मकरान में। ताम्रलिप्ति कहाँ था? बंगाल में था। ताम्रलिप्ति बंगाल में था। और सौराष्ट्र में क्या था? भड़ौच। सौराष्ट्र में क्या था? भड़ौच या भृगुकच्छ कहा गया उसको, ठीक है, ये था। तो दो प्रमुख बंदरगाह और मकरान पे भी एक बंदरगाह था, तो तीन प्रमुख बंदरगाह थे मौर्य काल के। मकरान कहाँ है आज का? पास पाकिस्तान वाला जो तट है, सिंधु नदी, वो इसका अरब सागर वाला तट है, वो क्या कहलाता है? मकरान तट, ठीक है। तो वहाँ पर भी एक बंदरगाह था। अट्ठाईसवां प्रश्न है, अशोक के बृहद शिलालेख कितने स्थानों से प्राप्त हुए हैं? छः, सात, आठ, चौदह, कितने स्थानों से?
स्थान, आठ स्थानों से प्राप्त हुए हैं। और लेख कितने हैं उसमें? चौदह। चौदह लेख हैं और आठ स्थानों से प्राप्त हुए। अट्ठाईसवां प्रश्न हो गया। उनतीसवां प्रश्न है, अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। ये जो है कल मैंने उसमें पढ़ाया था ऑनलाइन वीडियोज में। तो अशोक के अभिलेखों को किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। ठीक है, ये प्रश्न जो है पूछ सकता है। अशोक के किस बृहद शिलालेख में जीव हत्या निषेध के बारे में जानकारी प्राप्त होती है? अभी अभी मैंने बताया है। प्रथम, तीसरा, पांचवा, तेरहवां, किसमें? प्रथम में। प्रथम में जीव हत्या के बारे में है, ठीक है। और तीसरो, तीसरे में, तीसरा महत्वपूर्ण है, तीसरा अभिलेख जो है उसमें क्या मिलता है? तीसरे लाइन में लिखा हुआ है कि जो अमात्य हैं, जो मंत्री हैं, वो हर पाँच वर्ष पे राज्य का क्या करेंगे? दौरा करेंगे। अशोक कहता है कि जो अमात्य हैं, तीसरे लाइन में लिखता है कि जो अमात्य हैं, जो राजा के अमात्य हैं, जो मंत्री हैं, वो हर तीसरे वर्ष पे राज्य का क्या करेंगे? दौरा करेंगे, जिससे जानकारी हो सके कि राज्य में कहीं स्थिति सही चल रही है, लोग धर्म के अनुसार शासन जी रहे हैं कि नहीं जी रहे हैं, ठीक है। और जो तेरहवां है उसमें कलिंग विजय है। तेरहवां क्या है? कलिंग विजय है। तो तेरहवां ध्यान रखना है, तेरहवां किस लिए जाना जाता है? कलिंग विजय के लिए, ठीक है। और इकतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का नाम उल्लेख हुआ है? अशोक का नाम किसमें आया है? मस्की में, उडेगोलन में, गुर्जरा में। अब ये सब तुम लोगों ने देखा ही नहीं है। तो ये तीनों जो है अभिलेख हैं, मस्की, उडेगोलन और गुर्जरा, तीनों जो लेख हैं उसमें इसके बारे में पता चलता है कि इसमें अशोक नाम लिखा हुआ है। क्या नाम लिखा हुआ है? अशोक नाम लिखा हुआ है। दिल्ली मेरठ तथा दिल्ली टोपरा नामक बृहद स्तंभ लेखों को किस दिल्ली सुल्तान द्वारा दिल्ली से दिल्ली ले जाकर स्थापित कराया गया? देखो, एक तो टोपरा से मिला है स्तंभ लेख जो है, और एक जो है वैसे कितने स्थान से मिले हैं? छह स्थानों से मिले हैं। छह स्थान से जो है स्तंभ लेख मिले हैं, ठीक है। और उन स्तंभों को जो है बृहद स्तंभ लेखों को एक तो मेरठ और एक टोपरा, इसको ले जाकर के दिल्ली में स्थापित कराया है फिरोज शाह तुगलक ने। किसने? फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। अशोक का रुम्मिनदेई स्तंभ संबंधित है किससे? जन्म के, बुद्ध के जन्म से, बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति से, बुद्ध के प्रथम उपदेश से, बुद्ध के महापरिनिर्वाण से। ये तो बता सकते हो ना, अभी बताया। रुम्मिनदेई कहाँ? नेपाल में है। और नेपाल में बुद्ध का क्या होता है? जन्म होता है। कहाँ पर? लुम्बिनी में। तो रुम्मिनदेई जो लेख प्राप्त हुआ है वो कहाँ से प्राप्त हुआ है? लुम्बिनी से, रुम्मिनदेई, ठीक है। रुम्मिनदेई, रुम्मिनदेई गांव होगा लुम्बिनी के पास में। सारनाथ और सांची का स्तूप किसने बनवाया था? ये प्रश्न आता है। सारनाथ और सांची का स्तूप अशोक ने बनवाया था, ठीक है। स्तूप जो है उसने बनवाया था। स्तूप अभी बताया तो था। स्तूप क्या है? जो है महात्मा बुद्ध के अवशेषों के ऊपर बनाए हुए जो है एक तरीके से ढेर हैं, अवशेष हैं, वो इसे उसको स्तूप कहा गया। बराबर, बराबर पहाड़ी की गुफाएं किस राज्य से संबंधित है? बराबर और नागार्जुनी पहाड़ी अभी बताया था मैंने, बिहार में है। ये कहाँ पर है? बिहार में है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये पैंतीस प्रश्नों की श्रृंखला के माध्यम से पूरा हमने जो है महाजनपद काल से लेकर के और मौर्य मौर्य काल तक पूरा हमने देख लिया, पूरा रिवाइज भी हो गया और प्रश्न भी पूरे हो गए, ठीक।